महेश नाम का एक बहुत गरीब मजदूर था। जंगलों के बीच में एक छोटा सा गाँव बना हुआ था, वहाँ पे वो रहता था। वहाँ उसका एक छोटा सा घर था, बिल्कुल कच्चा घर था, टूटी हुई टहनियों से, मट्टी से बना हुआ घर था। वो और उसका परिवार, उसके बीवी बच्चे बहुत मुश्किलों में उस घर में रह पाते थे। बारिश का पानी आता था, ठंड आती थी, घर टूटता और खराब होता रहता था। अब उसके पास ना तो पैसा था, ना इतना सामर्थ्य था कि वो सामान खरीदे, मजदूरों को बुलाए और अपना घर बनवाए। लेकिन एक दिन उसने फैसला लिया कि वो अपना घर खुद बनाएगा और कम से कम एक ऐसा घर बनाएगा जहाँ छत ना टपके, जो बार बार टूटे ना, खराब ना हो। मेहनती तो वो था ही, घर बनाने में लग गया, महीनों तक मेहनत करता रहा, लकड़ियाँ काटता रहा, पत्थर इकट्ठे करता रहा, बहुत बार बनाया टूटा, फिर बनाया टूटा, इस तरीके से कर करके साल भर में उसने एक बहुत ही मामूली लेकिन पहले से बेहतर घर तैयार कर दिया। वो घर ना तो मजबूत था ना टिकाऊ था, लेकिन तो भी जैसे घर में वो पहले रहता था उससे बहुत अच्छा था। बहुत खुशी से वो और उसका परिवार उसी घर में गुजर बसर करने लगे। गाँव वाले देख के बहुत जलते कि हम लोगों ने मेहनत करके पैसा कमा के अपने घर बनवाए हैं और इसने बिना पैसे की एक घर बना लिया। अब महेश की खुशी ज्यादा दिन नहीं चल पाई। कुछ महीनों बाद गाँव में एक तूफान आया और घरों को तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन उसका घर इतना कमजोर था कि टूट के बिखर गया। वो और उसका परिवार दोबारा सड़क पे आ गए। टूटे हुए घर में गरीबी में रहने की उनको आदत तो थी ही, तो महेश ने हार नहीं मानी। दोबारा हिम्मत जुटा के ठान के महेश ने फैसला लिया कि वो घर बनाएगा और अगले ही दिन से मेहनत करने में लग गया। फिर से पेड़ काटे, पत्थर इकट्ठे करे और मेहनत करना शुरू कर दिया, क्योंकि वो घर एक बार बना चुका था। काफी चीजें उसको समझ में आई थी, गिर गिर के, फेल हो हो के, परेशान हो हो के सीखा था। इस बार उसने कम समय में एक घर तैयार कर लिया। जहाँ पिछली बार साल भर में घर तैयार हुआ था, इस बार कुछ ही महीनों में उसने घर तैयार कर लिया। वो और उसका परिवार फिर से खुश होके सुख से उसी घर में रहने लगे। हालाँकि वो बहुत अच्छा तो नहीं था, तो भी उनके लिए बहुत अच्छा था। और एक बार गिरने के बाद, घर टूटने के बाद वो बहुत बड़ी सफलता थी। लेकिन महेश की किस्मत इतनी खराब थी, फिर से कुछ महीनों में एक तूफान आया, फिर से उसका घर टूट गया और परिवार सड़क पे आ गया। इस बार महेश बहुत परेशान हुआ, बहुत रोया, लेकिन अब वो घर बनाने का थोड़ा सा आदी हो गया था, उसको उतनी मेहनत करने की आदत पड़ गई थी। इस बार उसने फिर से ठाना कि वो एक बार और घर बनाएगा और इस बार और बेहतर तरीके से घर बनाएगा ताकि तूफानों में घर ना टूटे। बहुत मेहनत करी, बढ़िया से बढ़िया पत्थर इकट्ठे करे, उनको तरीके से लगाया, उनमें जोड़ लगाया, बहुत सारी चीजें समझी, सीखी और पहले से काफी अच्छा एक घर तैयार किया, काफी मजबूत घर तैयार किया। इस बार उसको भरोसा था कि कोई भी तूफान उसका घर नहीं तोड़ पाएगा।
वो और उसका परिवार फिर से शांति से, खुशी से, सुख से उस घर में रहने लगे, अपना गुजर बसर करने लगे। कुछ महीने बीते, साल बीता, डेढ़ साल बीते। अचानक एक दिन उनके गांव में बहुत बड़ा भूकंप आ गया। ऐसा भूकंप था कि गांव में जितने भी घर थे, कच्चे थे, पक्के थे, मजबूत थे, जितने भी घर थे सब टूट के बिखर गए, चकनाचूर हो गए, लोग बर्बाद हो गए, लोगों का सारा सामान दब गया। गांव के सब लोग एक समान हो गए, किसी के पास ना तो पैसा था ना सामर्थ्य था। महेश का भी घर टूट गया। गांव के सब लोग कमजोर पड़ गए, हार मान गए। किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या करें, ना कोई मजदूर था ना पैसा था, दोबारा घर कैसे बनाए। लेकिन पूरे गांव में एक इंसान ऐसा था जिसको अपने हाथों से मेहनत करके घर बनाने की आदत पड़ चुकी थी, और वो था महेश। अगले ही दिन से महेश ने घर बनाना शुरू कर दिया। इतनी बार घर बनाया, टूटा, फिर बनाया कि अब उसको कोई भी फर्क नहीं पड़ा, उसका घर टूट गया और उसने अगले दिन से मेहनत करना शुरू कर दिया, लकड़ी और पत्थर इकट्ठा करना शुरू कर दिया। और कुछ ही महीनों में उसने एक बहुत बेहतर, बहुत अच्छा घर बना लिया, लेकिन वो उसमें खुद नहीं रहा। उसने गांव के बच्चे और बूढ़ों को उस घर में रुकवाया ताकि जो वो परेशानी भोग रहे थे टूटे फूटे घरों में रहने की, बहते हुए छपरों में रहने की, वो ना भोगनी पड़े। फिर महेश ने गांव वालों के साथ मिलके कई सारे घर बनवाए, सबका हाथ बटाया, सबको समझाया कि घर कैसे बनेगा, और धीरे धीरे गांव में कुछ घर तैयार करवाए। इस तरीके से गांव वालों को छत मिली और हर इंसान महेश जैसे गरीब मजदूर की इज्जत करने लगा, सम्मान करने लगा। धीरे धीरे महेश की पकड़ गांव में बहुत अच्छी हो गई, इज्जत बहुत बढ़ गई और एक दिन ऐसा आया जब महेश उस गांव का मुखिया बन गया। जिस गरीब मजदूर को कोई पूछता नहीं था, जिसके पास रहने को एक छत तक नहीं थी, टूटी हुई टहनियों के घर में रहता था, आज वो गांव का मुखिया बन गया। हर इंसान उसको पूछने लगा। दोस्तों, इस कहानी से ये सीखने को मिलता है, कठिनाइयां, परेशानियां, फेलियर्स, मिजरीज, दुख, परिस्थितियां, ये एक इंसान को मजबूत बनाते हैं। ये इंसान को बहुत कुछ सिखाते हैं, इंप्रूव करने में, आगे बढ़ने में, ताकतवर बनने में, स्मार्ट बनने में, समझदार बनने में मदद करते हैं। जो इन परिस्थितियों से हार जाता है, परेशानियों से हार जाता है, वो पीछे रह जाता है। जो इनका सामना करता है, तत्पर मेहनत करता है, वो आगे तो बढ़ ही जाता है, लेकिन इतना मजबूत हो जाता है कि आगे आने वाली परेशानियों का आसानी से सामना कर लेता है और उसकी जिंदगी बहुत अच्छी बीतती है, जैसे महेश की बीती थी। इंसान की परेशानियां और मुसीबतें उसकी काबिलियत में तब्दील हो जाती हैं, उसको मजबूत बना देती हैं और उसे बेहतर बना देती हैं। तो दोस्तों, कठिनाइयों का डटकर सामना करो, कड़ी मेहनत करो, बहुत कुछ सीखोगे, बहुत लंबी लाइफ पड़ी है, उसका सामना कर पाओगे, ऊंचाइयों को नीचाइयों को अच्छे से देख पाओगे, झेल पाओगे और आगे बढ़ पाओगे। All the best.